हेलो नमस्कार दोस्तों स्वागते सभी का CBSE दोस्त यूट्यूब चैनल में मैं आपका CBSE दोस्त संजेर पर्माद तो जैसे आप जानते हैं कि CBSE की और से और NEP 2020 के अकोडिंग 50 अवर्स का ट्रेणिंग कंपरसरी है पूरे साल में तो किसी भी टीचर को या प्रिंसिपल को 50 अवर्स कंपरेट करने हैं यहाँ पे ट्रेणिंग में तो NEP में ये एक सजेशन और एक रेकमेंडेशन पे दिया ग लेकी तो वीडियो में अंतक बने रही है तो चले शुरू करता है तो वन डे का ट्रेनिंग प्रोग्राम होगा यह तो टोटल जो हम डिसकस करने वाला है वह पूरा एजनडाइस प्रकास यह इस वीडियो का अबाउट ट्रेणिंग ट्रेंग डिटेल्स इंप्टन नोट्स for training and contact for queries तो यह सारी चीज़ आएगी तो सबसे पहरे बात करता है about training तो training as per NEP जो मैं बात कर चुका हूँ वही है 5-0 मैंने 5-0 लिखा है 50 hours training of 50 hours of training is mandatory और one day training organized by department of skill education और यह department of skill education से है तो जहां पर भी skill education के कुछ subject चलते है उनमें से किसी एक subject का यह रहेगा तो department of skill education का यह training है कौन सा है क्या है उसके बारे में अब देखते है तो training program का detail कुछ इस प्रकार से है date 1st July 2023 तो 1st July पे रहेगा यह training का timing है 10 a.m. से 4 p.m. तो 10 से 4 बजे तक रहेगा reporting time है 9.30 का venue ITL public school द्वार का sector 9 New Delhi तो यह location दहेगा training का training का school registration के लिए link आपको description में मिलेगा वहां जाकर क्या आप कर सकते हैं और training किन के लिए है तो training yoga teachers who opted yoga as a skill subject तो जिस किसे भी school में yoga 841 subject code है उसका वो जिन्होंने opt किया है तो उनके yoga teachers के लिए है और सिर्फ yoga teachers इसमें participate कर सकता है जो भी yoga teachers मतलब यह नहीं कि school में as a yoga teachers का आपको designation दिया गया है लेकिन yoga subject नहीं है तो आप इसमें participate नहीं कर पाएंगे जहां पर yoga subject opt किया है वही school में जो yoga teachers है वो यहां participate कर पाएंगे आगे बात करता है important points only yoga teachers can register वो हम बात कर चुके है mandatory for yoga subject teachers तो जो भी yoga subject teachers है जहां पर yoga as a skill education introduced किया गया है तो उस school में yoga teachers के लिए compulsory mandatory है no TADA admissible तो इस training को attend करने के लिए जो भी डिल ली जाएंगे उनके लिए TADA यहां पर admissible नहीं होगा तो या तो school या तो जो teacher है उनको खुद ये bear करना पड़ेगा no fees इसके लिए कोई fee नहीं है यहां fees pay करने के बात नहीं है and confirm participation on or before 30 June और registration link जो है उस पर जाएंगे और 30 June से पहले आपको register कर देना है आगे बात करते हैं तो इसका जो important link वगेरा जो है तो link आपको description में मिलेगा और mail वगेरा आपको help या कुछ detail जानना चाहते तो उसका भी contact detail मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं send email MS Jyoti Assistant Secretary Department of Skill Education at CBSEDS Training at there at gmail.com और mobile number यहां पर दिया हुआ है तो इस mobile number पर आप contact कर सकता है तो यह था training program का detail I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो like जरूर कीजी शेयर कीजी और आप अगर social media पर active है तो हमारा page facebook पर है tutorial AICS IP जहाँ पर मैं mixed content डालता हूं इस वाला भी और subject related AICS IP वगेरा तो वो भी आपको मिलेगा और Instagram अगर यूज करते हैं तो एस भी संदे पर्मार मेरा personal account है और tutorial AICS IP पे भी आप follow कर सकता है तो चले मिलते हैं ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो में किसी और नए सेशन के लिए तब तक के लिए जाए ही इंजाए पारत थैंक्यू वेजिमेंट फ़वाचिंग झाल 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 झाल